pasta बनाने का बहुत ही आसान तरीका और इसे कोई भी बना सकता है बहुत ही इजी तरीके से। तो इसे बनाने के लिए पहले हम कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया है दो से तीन बड़े चम्मच और यहाँ हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च काट कर डाला है और यहाँ पर बारीक प्याज आपको ले लेना है काट कर। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिसे बारीक मैंने काट लिया है। तो बस इसे करना कुछ भी नहीं है, इसे हल्का सा हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इस पास्ते की recipe में हम ज़्यादा कुछ मसाले का यूज़ नहीं करेंगे, घर के मसाले से ही हम बहुत ही अच्छा pasta बनाकर तैयार करेंगे। तो बस ये देखिए, प्याज हमारा सॉफ्ट हो गया है हल्का हल्का सा। ये देखिए तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। तो यहाँ पर मैंने लिया है तीन छोटे साइज़ के टमाटर, जिससे इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया है और इसे मैंने डाल दिया है। और टमाटर को भी हमें अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है तो मैंने टमाटर डाला है। टमाटर के डालने के बाद ही हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक यहाँ पर आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर दें। नमक डालने से क्या होगा कि टमाटर हमारा जल्दी से गल जाएगा। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए टमाटर को भी अच्छे तरीके से हम भून लेंगे, ताकि ये जो टमाटर है बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाए। और ये देखिए, बिल्कुल अच्छे तरीके से टमाटर हो गई है। तो बस अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने ऐड किया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर मैंने यहाँ पर ऐड किया है pasta मसाला पाउडर। तो अगर आपके पास pasta मसाला ना हो तो आप यहाँ पर pasta मसाला की जगह पर गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर। अगर pasta मसाला ना हो तो, अगर pasta मसाला हो तो आप ये सब स्किप कर दें गरम मसाला को। और बस इसे अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डाल दिया है चिल्ली सॉस। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ग्रीन चिल्ली सॉस ऐड किया, आप चाहें तो ना भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर pasta पहले से उबाल कर रखा हुआ था, उसी को मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और बस इसे अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे भून लेना है तो हमारा pasta बनकर तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर आप, जहाँ मैंने ग्रीन चिल्ली सॉस ऐड किया है, यहाँ पर आप टमाटो केचप भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बस ये हमें दो से तीन मिनट भूनने के बाद हमारा pasta बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखा आपने, यहाँ पर मैंने कुछ ज़्यादा मसाले का यूज भी नहीं किया है और थोड़े से सामान से ही मैंने कितना अच्छा pasta बनाकर तैयार हो गया है। तो आप भी इस recipe को इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।